बूर्णिंग इस्टुडेंग वेल्कम टू आर्शाई एचुहट केमिश्टिक ओनलाइन फ्लास्टुडेंग लाश्ट टैम पर हम बात कर रहे थे आधुनिक आवर्सागने के और आधुनिक आवर्सागने का हमने विश्टार से अध्धन किया सब्सक्राइंग बंढट करते हैं नियि maiden कि एक grab पहात को चार इस मी व्रस्टित किया में और में एस ट्रीडी क्रेंग लोग जो सब्सक्राइब करेंगे कि सो नुमर से अधिक सो से अधिक परमानु-करमानु वाले तत्वों का नामक्राइब कैसे करते हैं तो इसमें देखते हैं सो से अधिक परमानु करमा वाले कि तत्वों का नाम परण कि सो से अधिक जो प्रमान कर्मान कर्मान तत्व करें गें यहां पर देखना अगर आपकी पास में जीरो नमबर आता है च्टब करता है यहां पर दीख आपके पास में जीरो नमबर आता है यह नमबर है इसको बोलेगे इसको बोलेंगे निल इसको बोलेंगे अन, इसको बोलेंगे बाई, इसको बोलेंगे ट्राई, इसको बोलेंगे क्वेट, इसको बोलेंगे पैंड, इसको बोलेंगे हैट, इसको बोलेंगे सेट, इसको बोलेंगे ओक्ट या ओक्ट भी बोर सकते हैं, फिक है और इसको बोलेंगे इन, इसको बोलें कि याद़ घरना है जो सो से आधिक है जो दप तुब होंगे पर्मानुकर मानगवाल Ja का नाम प्रण करेंगे? फ्रिएक पोलेंगे निल, तो यहां पर स्ट्रेंड है नाम के पीछे जो आएगा नाम के पीछे आई यू एम एम अनु लगन लगा देते हैं जैसे हम इसके एक्जाम्बल्स करते हैं इसका तो भार है हम ओलेंगे कि परमानो करमानक वाला 101 वाला जो तत्त्त है उसका नाम कैसे लिखेंगे परमान परमानो 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112 हम सिरफ 112 तक के तत्यों की बात कर रहे हैं कि यहां 122 तत्यों के बारे में ही उख रहे हैं तो हम बात करते हैं अगर हमें थे परंवा हैं 101 कर देंगे इंड कुँछ मैंने की जिसका नाम क्या होगा वान जिए न सहरा इसका नाम क्या होगा एकुट वोलेंगे अन जिए तो बहुत फेया कि व को गेश different अन और नाम के पीछी क्या लगा देंगे इम लगादेंगे इसका नाम क्या हो जाएगा अन निल यह इम इसको हमें है जो आ बोलें सोटकट में जो बोलते हैं इसको बोलेंगे यू एन यू ठीक है अब इधरती आगे दहान दे एक चोझ दो नमबर करो सब्सक्राइब परमान कि अब बात करते हैं 103 इसको कैसे रिक होगे एक को पोड़ोगे निल और थीन को क्या बोलोगे ट्राइव क्या जाएगा यहां है ठीक है इसका नाम हो जाएगा और इसको लिखेंगे यू एंड टी पर्माण पर्माण के इसको लिखेंगे अन जीरो को लिखेंगे हम निल फोर को लिखेंगे वैड और नाम के पिछी के लागा देंगे टी हम इसको लिखेंगे यू एंड टीक है अब बात करते हैं पर्माण अब बात करते हैं प्रवांग प्रवांग एक को गोलेंगे यू एन पी अब बात करते हैं प्रवांग प्रवांग 106 वाला तक्तो इसका हम नामकर्ण कैसे करेंगे इसका नाम कि लगा लेंगे यू एन अब आगे चलते हैं बात करते हैं जो यहां पर परमानों कर्मान दिया गया है वह मानवों 107 है प्रवांग बात कर चुके हैं देखोगे क्या बोलेगे हुआ यह बहुत है अब बात करते हैं मिलियंगे अभी आपहिए यह बात करते हैं नम्र क्या बोलोगे आन में आपको बोलेंगे ओअ और ना कुछा जाएगा यह इसकों क्या बोलेंगे यू एन एस इसकों क्या बोलेंगे यू एन ओधिकर द्यार थे अब बात भी बात करते हैं इसको बहते हैं ऑब हमारे प्रासमिश नम्र के आधि उसको बोलता है इन बोलते हैं वह उन पुरनाम को पिछ एगा इन है इसका नाम क्या हो जाएगा यू एनधिकर भागी सब्सक्राइब एक सोब दस एक को जा बोलोगे अन फिर क्या एगा अन फिर क्या एगा ने फिर क्या एगा यम इसको बोलेंगे यू यू एंड इसको क्या बोलेंड एक को बोलोगे अन फिर एक को बोलोगे अन फिर एक को क्या बोलोगे अन नम इसको क्या जाएगा यम अन है अन है यम यहां पर इसको बोलते हैं यू यू जैसा कि मैंने अपी पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था आवर सारणी के बारे में तो इस्टेंट वहां पर जाके देखना हमारे पास में जो को परमाणों परमान करमांगGroup परमानव करण कि सोसे अधिक परमाहन करणा रखनेवाले तत्व सकाक नाम करण हम कैसे करेंगे तो हमें सबसे पहले और नाम के पीछे क्या लगा देंगे अब आपको करना कुछ भी नहीं है एक दो अपने आपसे खुद कर सकते हैं अगर मांदो आपको एक्जामपल दिया जाए कि 114, 118, 119 तत्र जो हैं इनका नाम करन करके बताएं तो कैसे करोगे विध्यारती स्टुडेंट बच्चों या आपको पास में सांगे टेबल दी नहीं है और नाम की पीछे क्या लगा दोगे एम लगा दोगे थैंक्यू क्लास बाती बाती करेंगे कल की मिलास में